हेलो फ्रेंड्स, आप सभी के अपने YouTube channel the technical job पे स्वागत है। दोस्तों, मैं आपके लिए नई जॉब रिक्वायरमेंट की इन्फॉर्मेशन से लेकर आ गया हूं। जी हां दोस्तों, न्यू जॉब रिक्वायरमेंट की बात करें तो महिंद्रा कंपनी की तरफ से न्यू जॉब रिक्वायरमेंट के नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। अगर आप महिंद्रा कंपनी के अंदर जॉब के लिए इंटरेस्टेड है तो आपके लिए यहाँ पर सुनहरा अवसर रखा गया है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर महिंद्रा कंपनी की तरफ से ओपन वैकेंसी रखी गई है। महिंद्रा कंपनी में सीधी भर्ती। दोस्तों, यहाँ पर ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है, जिसके अंदर एक्सपीरियंस और फ्रेशर सभी कैंडिडेट यहाँ पर जॉब प्राप्त कर सकते हैं। कार्य की बात करें तो यहाँ पर आपका कार्य केवल आठ घंटे रहने वाला है। आठ घंटे कार्य करके आप यहाँ से अच्छी खासी सैलरी और फैसिलिटीज़ प्राप्त कर सकते हैं। महिंद्रा कंपनी की तरफ से आपको फैसिलिटीज़ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाएगी। सैलरी की बात करें तो यहाँ पर सैलरी आपके अप टू पचपन हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से रहने वाली है। यह सैलरी आपके एजुकेशन, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और यहाँ पर पोस्ट के अनुसार यहाँ पर आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। दोस्तों, महिंद्रा कंपनी के अंदर ऑल इंडिया के मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट के लिए जॉब रिक्वायरमेंट रखी गई है। महिला और पुरुष सभी कैंडिडेट यहाँ पर इंटरव्यू देकर जॉब प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर नो फीस नो एग्जाम रखा गया है। ये जॉब आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जा रही है। इस जॉब के लिए आपको एक रुपया भी पे नहीं करना होगा और यहाँ पर आपका किसी भी प्रकार का कोई भी हार्ड एग्जाम नहीं होने वाला है। यहाँ पर आपका इंटरव्यू के माध्यम से और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होकर यहाँ पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो अब हम बात कर लेते हैं महिंद्रा कंपनी के अंदर कौन कौन सी पोस्टों के लिए जॉब रिक्वायरमेंट आई है, जॉब लोकेशंस कहाँ कहाँ रहने वाली है, किस प्रकार से आपको अप्लाई करना होगा, किस प्रकार से आपका इंटरव्यू होने वाला है, कौन कौन सी जगह पर इंटरव्यू देना होगा, सारी जानकारी मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, क्योंकि मैं इस यूट्यूब चैनल पर परमानेंटली फुल टाइम और पार्ट टाइम जॉब से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं Mahindra company requirement details information. यहाँ पर महिंद्रा कंपनी की तरफ से यहाँ पर रिक्वायरमेंट की डिटेल्स मेंशन कर रखी है। यहाँ पर आपको डायरेक्ट महिंद्रा कंपनी की तरफ से आपको यहाँ पर Permanent Job प्रोवाइड की जाएगी। अप्लाई की बात करें तो यहाँ पर अप्लाई है वो ऑनलाइन रखा गया है। ऑनलाइन अप्लाई के थ्रू यहाँ पर आपको अप्लाई करना होगा। यहाँ पर अप्लाई बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कंपनी की यहाँ पर कौन कौन सी पोस्टों के लिए जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं assistant, deputy lead engineering, deputy manager, area sales manager, यहाँ पर मैनेजर के लिए यहाँ पर जॉब पोस्टों के लिए रिक्वायरमेंट आई हुई है। आगे हम बात कर लेते हैं अप्लाई के बारे में। तो यहाँ पर ऑल इंडिया के मेल और फीमेल एक्सपीरियंस फ्रेशर सभी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेसिंग की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले आपका यहाँ पर इंटरव्यू होने वाला है। इंटरव्यू के बाद में आपका यहाँ पर रिटन टेस्ट होने वाला है, यानी यहाँ पर आपका नॉर्मल टेस्ट होने वाला है। उसके बाद में आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाले हैं। सैलरी की बात करें तो मैंने आपको पहले बता दिया, यहाँ पर पोस्ट के अनुसार, यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के अनुसार यहाँ पर आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी।
यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पर twelfth, diploma, B, BTech, BSc graduate, post graduate सभी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है। एज की बात करें तो यहाँ पर आपकी एज 18 ईयर से अधिक है तो आप यहाँ पर अप्लाई करके जॉब प्राप्त कर सकते हैं। 18 से 36 ईयर के मध्य यहाँ पर एज रिक्वायरमेंट रखी गई है। यहाँ पर एज के अंदर OBC, SC, ST candidate को यहाँ पर एज के अंदर छूट भी मिलने वाली है। अप्लाई फीस की बात करें तो मैंने आपको पहले बता दिया, ये जॉब बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाएगी। इस जॉब के लिए आपको एक रुपया भी पे नहीं करना होगा। डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो यहाँ पर आपके पास education marksheet, Aadhaar card, PAN card, voter ID, passport, photograph, signature और रिज्यूम होना ज़रूरी है। रिज्यूम आपका अपडेट होना चाहिए। आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको अप्लाई किस प्रकार से करना होगा। दोस्तों अप्लाई का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में और टेलीग्राम पर उपलब्ध करवा दूंगा। वहां से जाकर डायरेक्टली आप जैसे लिंक पर क्लिक करेंगे आप कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। दोस्तों टेलीग्राम का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से जाकर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर भी लेटेस्ट जॉब के नोटिफिकेशंस अपडेट अपडेट प्रोवाइड करवाए जाते हैं। दोस्तों हम Mahindra कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट के यहाँ पर कैरियर पेज पर पहुँच गए हैं। यहाँ पर आप आने के बाद में आप डायरेक्टली यहाँ पर जॉब डाल के, यहाँ पर लोकेशंस डाल के यहाँ पर आप डायरेक्टली जॉब सर्च भी कर सकते हैं। अदरवाइज आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना होगा। जैसे आप नीचे की तरफ आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर अलग अलग पोस्टों के लिए जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है। जैसे यहाँ पर आपको लोकेशंस मिल जाएगी, यहाँ पर जॉब पोस्ट मिल जाएगी। इस प्रकार से आप जिस भी लोकेशंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट पर आपको क्लिक कर देना होगा। अगर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशंस चेक करना चाहते हैं तो वहां पर आपको सबसे पहले पोस्ट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपके सामने यहां पर जॉब डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। वहां पर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशंस देकर आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं चेन्नई के लिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं बेंगलोर के लिए यहाँ पर जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है, मुंबई के लिए आई हुई है, लखनऊ के लिए आई हुई है, बेंगलोर के लिए यहाँ पर जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है। अगर आपकी लोकेशंस यहाँ पर मैच नहीं खा रही है तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ आना होगा। यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करके आपको यहाँ पर अपनी लोकेशन है वो देख लेनी होगी। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, सीनियर इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर चेन्नई लोकेशंस के लिए जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है। हम जान लेते हैं इस पोस्ट के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशंस क्या रखी गई है, यहाँ पर आपको किस प्रकार से अप्लाई करना होगा। तो हम सबसे पहले इस पोस्ट पर क्लिक कर देते हैं। जैसे पोस्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर जॉब डिस्क्रिप्शन ओपन हुआ मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 16/7/2022 को यहाँ पर जॉब नोटिफिकेशन डाला गया है। जॉब लोकेशंस आपके चेन्नई रहने वाली है। Mahindra and Mahindra limited company की तरफ से यहाँ पर आपको जॉब प्रोवाइड की जाएगी। आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना होगा। जैसे आप यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशंस मिल जाएगी। बी बीटेक कैंडिडेट के लिए जॉब रिक्वायरमेंट रखी गई है। यहाँ पर एक्सपीरियंस है वो पाँच वर्ष से लेकर सात वर्ष के मध्य रखा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिप्लोमा ग्रेजुएट के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
आगे अब जैसे आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको परमानेंट फुल टाइम यहाँ पर आपको job प्रोवाइड की जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर अप्लाई की बात करें तो यहाँ पर आपको कॉर्नर के अंदर अप्लाई नाउ का बटन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे सबसे पहले यहाँ पर अप पर आपको क्लिक कर देना होगा। अप्लाई नाउ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर अप्लाई के लिए अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो यहाँ पर आपको अपने ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ से आपको साइन इन हो जाना होगा। अदरवाइज़ आपको यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करके यहाँ पर अपना अकाउंट है वो क्रिएट कर लेना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ पर ईमेल आईडी, वही ईमेल आईडी यहाँ पर कॉपी कर लेना होगा। उसके बाद में कोई भी पासवर्ड है यहाँ पर मेंशन कर रखा है, आठ से अठारह चैप्टर के मध्य आपका पासवर्ड होना चाहिए। इस प्रकार से आपको यहाँ पर पासवर्ड बना लेना होगा। वही पासवर्ड यहाँ पर आपको कॉपी कर देना होगा। फर्स्ट नेम लास्ट नेम डाल के यहाँ पर कंट्री सिलेक्ट करके यहाँ पर आपको चेक बॉक्स को राइट कर देना होगा। फिर आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आपका यहाँ पर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा उसके बाद में आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इंटरव्यू देकर यहाँ पर आप Permanent Job प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।